हरे कृष्णा, राधे राधे। नंदी जी को भगवान शिव का प्रमुख गण माना गया है। नंदी जी सदैव भगवान के समीप रहते हैं, अधिक से अधिक प्रभु की सेवा में रहते हैं। अपनी पीठ पर बैठाकर प्रभु को तीनों लोकों का भ्रमण कराते हैं। नंदी जी भगवान शिव के प्रमुख गण हैं और यही नंदी जी जब हमारे भगवान भोलेनाथ समाधि में लीन हो जाते हैं तब हम भक्तों का सहारा बनते हैं और हमारे जीवन की समस्याओं को, हमारी मनोकामनाओं को, हमारी प्रार्थनाओं को भगवान भोलेनाथ तक पहुंचाते हैं। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बता रही हूं जिसे आप सावन के महीने में किसी भी दिन यदि करते हैं तो आपके जीवन की हर समस्या दूर हो जाती है, आपके मन की हर मनोकामना पूरी हो जाती है। आपको करना क्या है, जब भी आप भगवान शिव के मंदिर में जाएं तो सबसे पहले भगवान शिव की पूजा करें, माता पार्वती की पूजा करें। दोनों की पूजा करने के बाद आप नंदी जी के पास आएं। नंदी जी के आगे घी का दीपक जलाएं और उनके आगे कोई हरी वस्तु चढ़ाएं। हरी वस्तु में आप कुछ भी चढ़ा सकते हैं, जैसे कि आप थोड़ी सी घास चढ़ा सकते हैं या कोई हरा फल चढ़ा सकते हैं, या अगर कुछ ना मिले तो आप बिल्व पत्र ही चढ़ा सकते हैं। तो आप नंदी जी को कोई हरी वस्तु अर्पण करें। उसके बाद उनके दाहिने कान में अपनी मनोकामना कहें, लेकिन मनोकामना करने से कहने से पहले आपको एक काम करना है। अपनी मनोकामना कहने से पहले आपको नंदी जी के कान में दो शब्द कहने हैं। क्या है वो दो शब्द? आपको कहना है हरि ओम। सबसे पहले आपको नंदी जी के कान में हरि ओम कहना है। उसके बाद अपनी मनोकामना कहनी है, या आपके जीवन में अगर कोई समस्या है, कोई परेशानी है तो वो आपको परेशानी कहनी है और नंदी जी से प्रार्थना करनी है कि हे नंदी जी, मेरी इस मनोकामना को या मेरी इस समस्या को आप भगवान शंकर के समक्ष रख दीजिए। आप भगवान शिव से प्रार्थना कीजिए कि वे मेरी इस मनोकामना को पूरी करें, मेरे जीवन से इस समस्या को दूर करें। नंदी जी की प्रार्थना को, उनके आग्रह को भगवान शिव कभी नहीं टालते। तो अगर आप नंदी जी से इस तरह से प्रार्थना करते हैं, उनके कान में इस तरह से हरि ओम बोलकर अपनी मनोकामना कहते हैं, तो यकीन मानिए सावन का महीना पूरा होने से पहले पहले आपकी वह मनोकामना, आपकी वह समस्या दूर हो जाएगी। लेकिन अपनी मनोकामना को कहते समय आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि आपकी उस बात को, आपकी उस मनोकामना को जब आप कह रहे हैं कोई ना सुने। आपको इस तरह से कहनी है कि उस बात को आपकी कोई ना सुन पाए। जब आपकी मनोकामना पूरी हो जाए, जब आपके मन की इच्छा पूरी हो जाए, तब आपको किसी बैल को कोई मीठी वस्तु, जैसे कि या तो आप मीठे चावल बना लीजिए या कोई मिठाई बना लीजिए या गुड़ ही सही, आपको कोई मीठी वस्तु उसे खिलानी चाहिए और नंदी जी का धन्यवाद करना चाहिए कि उन्होंने आपका आग्रह, उन्होंने आपकी प्रार्थना भगवान शंकर के आगे रखी और भगवान शिव ने आपकी प्रार्थना को पूरा किया। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।